हलो नमस्का दोस्तों श्वागत आपका हमारे चैनल जियसा स्टेटी 94 में और दोस्तों जैसा कि आपको पता हम दैनिक जागरान का डेली एक एडिटोरियल लेके आते हैं पूरे प्रेश्ट का उसके बारे में गहरा इसे आपको बताते हैं कि आप अपने आपको धारा प्रव करतwo को आप समझजिए किस प्रिकार से जो है कांगरियस एक ऐसी अरजकता हमारे शमाज में खड़ी कर रही है जिसके बाद आपके पास कोई बिकल्प ही नहीं रहेगा आपके पास यह सकती नहीं रहेगे कि आप किसी का चुनाव कर सकें ठीक है तो उसके बारे माहिए हम आ मर्ज करते हैं जोड देते हैं ठीक है तो इसका मतलब यह नहीं कि हम जो है कि अपने तरब से बहुत ज़्या कुछ बोलते हैं हम चीजों को खाले गहराई से समझाते हैं आपको ठीक है और जो आकड़ी होते हैं उसके बारे में या फिर एक्जामपल के थूरू कि आपको समझ जो मैं उसके बारे में बताते हैं चलिए फिर आगे चलते हैं लोक शबा चुनावम उत्तर पदेश की भूमिका हमेशा केंदरी रही है सबसे अदासी सांसर चुनने और आजादी के बाद 15 मेंशे 9 अर्था 60-30 प्रधान मंतरी देने वाले राज्य के रूप में इसकी ख्य और ना कहीं कुछ और संदेश तो नहीं दे तो उत्तर प्रदेश की जंता ने 2007 में बसपा, 2012 में शपा और 2007 में भाजपा की बारी बारी से प्रदेश की स्वत्ता सोंपी उसने कांगरेश के साथ भी न्यास किया और 2009 लोक्षबा चुनावम में उसकी जोली में 20 सीटे डाली लेकिन कांगरेश है कि यह मानती ही नहीं कि अभी मतदाओं का एक बड़ा वर्ग कांगरेश समर्थक है जो योगी सशक्त नित्यत प्रभावी संगठन जमीनी कारिकरताओं से नियापून ब्यवार दली लोकतंत को तरस रहा है कांगरेश के लिए ठेक नहीं रहा है कि प्र चले 10-20 साल से कांगरेश पार्टी के द्वारा जुड़े हैं चाहे महां के स्पोक्सपर्सन चाहे प्रवक्ता हो चाहे दोस्तों पार्टी के बड़े-बड़े कारिकरता हूँ या फिर कहे शक्ते MP में ले हो किस प्रकार से दूसरी पार्टीयों में जा रहा है दल बदल कर रहे हैं तो कहीं न कहीं इससे यही प्रतीत होता है कि जिस प्रकार की संकीन राजनिती कर रही है उनसे वो लोग उब चुकी हैं इनके पास कोई दृष्टी कोण नहीं है कि वो जनता को बता शकें कि हम किस प्रकार क्या न्याय देंगे किस प्रकार की सुविधायें देंग जिस परकार के विकास में आम जनता को शामिल करेंगे हम मानते हैं कि आज हमारे देश में जिस परकार से एक दूसरे को उपर आरूप परत्यारूप गढ़ा जा रहा है इससे यही लगता है कि लोग एक दूसरे की बस ब्यक्तिगत छवी को बिगालने की कोशिस कर रहे हैं विकास के नाम पे एक दूसरे को बेकूब बना रहे हैं पर देखिए आप पुरी शंभावना करिए कि जितना हो शके आप सच बोलिए आज जनता समझदार हो चुकी है हर एक सक्स के पास लगभग लगभग ऐसी कई टेक्नलोजी या कह सकते हैं टेक्नलोजी गैजेट हैं जिसके माध्यम से वो इन्फॉर्मेशन निकाल सकता है अगर आप किसी प्रकार के जूठा आरोप किसी ब्यक्तिगत लांचन या किसी ब्यक्तिक उपर लगा रहे हैं तो लोग जाके गूगल में इन्साइकलोपीडियम उसके बारे में देख लेते हैं आपकी जानकारी कितनी सटीक है अगर एक बार चलिए आप होता है कि नहीं चलिए बंदा भूल गया होगा चुनावे प्रक्रिया में पर अगर बार बार इस तरह कि अगर आप अपने आकड़े बदलेंगे गलत तरीके से बोलेंगे तो इन्सान समझ जाता ये पूरी बनावटी है इनके पास कोई इंफर्मेशन नहीं है कोई एजिंडा नहीं है अभिकास का कोई मैनफेस्टो सही नहीं है ये बस चीतने की कोशिस कर रहे है उसके बाद फिर जनता कोई मुर्ख बनाय जाएगा उसके बाद देखिए भाई को कांग्रेस त्याक कर भाजपा में सामिल होना पड़ा सच तो ये है कि ये एक लंबी परंपराज जो बाबा शाह बंबेटका डाक्टर मुनहर लोहिया बाच्चार नरम देवजः प्रकास नरान से स्रूंग मुरर जी देशाइग कोई दिक्कत नहीं लेकिन जब किसी पार्टी के बड़ी निताम को लगे कि उनकी पार्टी छोडने को इसलिए बिवर्ष होना पढ़ रहा कि पार्टी में विचारधारा और योग नित्रित को दरकिनार कर किसी एक वंस और एक परिवार को आगे बढ़ाया जा रहा है तो यह हरा किरी अर्थात आत्म घाती होता है फिर तुचा कर भी मद्दाता ऐसी किसी पार्टी को कैसे ओट देशकता है जी हां दोस्तों लगता कि कांगरिस ने ये ठान लिया कि किसी भी कीमत पर राहूल गांधी को ही प्रधान मंत्री बनाना है पता नहीं राहूल गांधी बनें गया नहीं लेकिन यह दिख रहा है कि उन्हें अपनी छवी और प्रतिष्टा की परवार नहीं है लोग तंत में योगजिता से ज्यादा सं समर्थन महत्व पूर है आज मोदी के मुकाबले राहुल की योगिता का पैमाना नहीं लेकिन लोग सिर्षपत के दावेदार के कुछ भासाई सब्विता और वैचारी के लच्मण रेखा की उम्मीद जरूर करते हैं लोग प्रधान मंत्री मोदी पर राहुल के बढ़ते बेक्तिकत हम लोग को लच्मण रेखा को लंगन की रूप में देख रहे हैं या आश्चर की बात की चुनाव पूरू इसका स्वरूप उतना गंभी नहीं था लेकिन जैसे जैसे चुनाव आगे बलड़ा वैसे वैसे राहुल मोदी को गहरने के कोशिस कर रहे हैं देखिए कई बार सुप्रीम कोड के दौरा भी क्लीन चिट दे दे गई है कि राफिल जो मुद्दा है जो शौदा था फ्रांस के साथ डसॉल कंपनी के साथ उसमें किसी प्रकार की गड़बली नहीं पाई गई है किवल कुछ दस्तावे जो कि शाथ छेड़ खान किया है गुप्त रखा गया है वो आपशी मामला है उसमें जहां प्रतार चलनी कि ऐसा क्यों हुआ है पर इस तरह कारों नहीं मिला है तो आप फिर भी बार बार मंचों से जाके जैस पकार से श्रम बोधीत करते हैं एक प्रधान मंतरी के पद को और उसे के उपर व्यक्तिकत लांचन लगाते हैं या तक कि उसके प्रधान मंतरी जी के माह को भी नहीं छोड़ते हैं तो आम जनता देश के लोग क्यों न करें और आप उन्हें भी राजनीती मिला के घसीर देते हैं किसके बाद कोई अपनी माह को के सामने नत्मस तक न हो उनका एक और नारा है किस प्रकार से भी नहा स्लोगन आया है कि किस प्रकार से मोधी सबसे बाला है देश को उसने लूटा ऐसे कुछ उनका श्लोगन है आप देखेगा तो जो एक के बाद एक आप इस प्रकार से श्लोगन का निर्माल कर रहे हैं हो शकता है आपके ब्यक्तिकत इस्तर को काफी नुक्षान पहुँचे क्योंकि देखिए भाजपाईयों के द्वारा और खास कर देखिए तैंक करता है कि पाल्टी में उस ब्यक्ति बिशेस का वर्चस हो क्या है ठीक आप कांग्रेस के प्रेशिडेंट है आप इस प्रकार के लांचन लगा रहे हैं पर कभी पता है कोई ब्यक्तिकत आरोप मोधी जिन आपके उपर लगा है नहीं लगा रहा है आप ये बताईए कहां क्या नहीं हुआ है मतलब हमारे देश में किस चीज की जरूरत है बुनियाद उसी चुमकां सुधार नहीं हुआ है ये आरोप लगाने चाहिए ये नहीं कि आप सूट पहन दें इतने का तो जूता इतन जाते हैं अनिलंबानी आपके पास कोई भी एवर्डिंस नहीं है फिर भी बार बार किस पकार सुने आप बैजज़द कर रहे हैं मंचों से जाकि आनिलंबानी चूरत 30,000 करों का गबन किया है और ये ब्यमों के दारा दिया गया है मोदी जी ने दिया है इस पकार के कांगर्स उसाइद इसका अभास नहीं कि राहुल गांदी जितने जोड से चोकिदार चोर है कानारा बुलंद करते हैं जनता की नाराजगी उनके प्रति उतनी ही बढ़ती है अब तो सुप्रीम कोड ने भी इस नाराजगी ज्यादा की राहुल गांदी ने इसके हवाले के कै ऐसे का की चोकिदार चोर है ऐसा प्रतित हो रहा है कि बिपक्षी जितना मोधी के बिरुद गोल बंद हो रहा है जनता उतनी ही मोधी के पक्ष में लाम बंद हो रही है यह भारती जनता का विजच्चत प्रवित्ती है वह उस व्यक्ति के साथ खड़ी होती जिसके साथ उस लगातार मोदी पर बैचारी काक्रमक्ता को अब शब्दों में पिरो कर नक्योल उशन निस प्रभावी बना रहे हैं वरन मतदाओं को मोदी के पक्ष में लामबद करने के भी काम करें दुरुभागेशे वो कांगरेस के अन्यवरिश नेताओं को भी तो इस इसे संतोस है या जान भूज कर कांगरेस की इस दलदल से निकलने का प्रयास नहीं करना चाहते हैं इसलिए आश्या जनक क्योंकि कांगरेस देश के कई राज्यों समय सबसे बड़ी अबादी वाली राजी उत्तपदेश में बीते 30 वर्सों सक्ता से बाहर है उत्तपदेश में वह चौथिय में इसके संपाद की में ही है कि आप राजनेती करिए परवास्तविक मुद्दों के राजनेती करिए जो हमारे देश की जनता को जरूरत है आप बात करिए आप चीजों को उठाइए अपने मंचों से बिरुजगारी को उठाइए गरीबी को उठाइए पोसन को उठाइए स्वास्य समध्य जितनी भ्यानक बिमारिया है उससे उठाइए बच्चों के पोसन के लिए महिलाओं के पोसन के लिए उप्यक्षित समाज के लिए पीरित समाज के लिए किसानों के लिए सैनकों के लिए ये सब बाते उठानी चाहिए न कि आप जिस प्रकार की राजनिती कर रही है ब्यक्तिकत लांचन लगा रही है ये क्या कोई जिसे लग रहा है कि कोई परिवार के कोई एक पद है जिसे आप ब्यक्तिकत लांचन लगा के उतार देंगे कि नहीं और ब्यक्तिकत लांचन ऐसे भी आप समझ ही रहे हैं कि मां का पैर छूते हैं सूट पहनते हैं बू मैं ले कुछ और ले कपड़े पहनेंगे तो उस देश की वास्तिवे चवी कैसे जाएगी उनी को देखके तो यही बताया जाता कि नहीं उस देश के उस देश के प्रधानमति जैसे कि अगर आपका बेटा है जिसे दूसरे घर जाता है तो साथ कुछ लोग परिवार के आशे होंगे जो यह नहीं जानते कि नहीं किसके परिवार का लड़का पर उसके रहन शहन पहनावे से यह बता शकता है कोई कि नहीं इसके परिवार के लोग किस पकार के होंगे किसी योग के तक होंगे बात करने के जो सैली है चलने के सैली है और एक जो सम्मान है बड़ो का छोटो का जो आदर है तो यही सब देखा जाता है उसके बाद है आपका यह देखिए बिदा होता लालटिन यूग इसको समझेगा दोस्तों बिदा होता लालटिन यूग कहने का सीधा सीधा यह अर्था था एक समय था गाउं में लालटिन की प्रमुक्ता कितनी थी यह जो बिजली आपको दिख रहा है यह बस नाम मात्र का था वास्तविक बिजली यहां पर नहीं थी यह आपको पता होना चाहिए बस दिन में यह अब्तों में कभी कभा लाइटिन आती थी रात में लालटिन की कितनी प्रमुक्ता थी जो लोग गाउं से तालुकात रखते हैं वैसे बताएगा आप प्रिकार से वा लालटिन को त्याग दिया है यह आप लोग बताएगा तो कहने काने का मतलब है यह दोस्तों जिस प्रिकार से 2019 का लोक्षवा चुनाव है पहली बार ऐसा हुआ है कि जो जैसे कि बुनियादी चीज़ें हैं जैसे बिजली हुआ, पानी हुआ, शडख हुआ पहली बार ऐसा हुआ कि लोक्षवा चुनाव कि मैनिफेस्टों से या सम्बोधन में यह चीज़ें नहीं मिली हैं तो कहने का कहीं न कहीं जो मतलब है जब किसी चीज़ की मांग नहीं उठ रही है तो कहीं न कहीं यह बिकास पूर हो चुका है तो पिछली पान साल में अगर इस प्रकार की मांगें नहीं उठ रही हैं तो सिधा-सिधा आप अंदाजा लगा शकते हैं कि हमारे देश में पान साल में बिजली की मामली में गर देखा जाए शड़कों की निर्माण की बारे में देखा जाए और पानी की मामले में कहीं कुछ जगें देखा जाए तो अभूत पूर्व शफलता प्राप्त हुई है जिस वज़शे इस चुनाम उससे उठाय नहीं जा रहा है ठीक है तो इसका मतलब यही हुगा बिदा होता लाल टेन यू नित आपको पता हुगा दोस्तों किस प्रकार से जो ग्रामीर जीवन था अंदकार में रहता था भले 342 तकरिबन ग्रामीर जो लोक्षभा सीटे हैं होने के बाउजितरनी बड़ी संख्या में किस प्रकार से गाउं के लोग थोड़ी से यहां धी चल देती थी पोल गिर जाते थे तार गिर जाते थे ट्रांसफार्मर ओड़ी आता था महिनों महिनों भर लोग रह देखते थे कि कोई ओफिशर आएगा कोई जांच करता आएगा फिर से लगाएगा फिर से बनाएगा फिर भी निराशा होती थी फिर उसके एक महिने बाद विजली का खंबा तोड़िया था था फिर लोग 15-20 दिन देखते थे हैं कि कोई आएगा देखेगा तो जिन और सुविधाओं से हमारा ग्रामिड जीवन बीता है हम महसूस कर सकते हैं कि नहीं क्या अस प्रश्टिती थी किसान फशल बोने के बाद लाइट की ब्यूस्ता नहीं थी कि वो अपने फशलों को सीच सके सीचाई कर सके तो कहीं ने कहीं अगर यह समश्चाई खत्म ही है तो काबिले तारिव हैं और आई इदर थोड़ा देख लेते हैं कांग्रेस की भासा तो यह का लूटा है मोदी ने लूटा है सोचिए आप सुप्रीम कोर्ट जैसी संस्ता ने प्रिक्रिया की जहां पर यह साबित हो चुका है कि नहीं हमारे देश के जो प्रधान मंत्री हैं जिस पकार से पक्षी पार्टियों के दौरा राफिल शौदे में गरबड़ी बताया जा रह उसमें वो बरी हैं there is no clear there is कह सकते हैं you don't have evidence to prove that that is wrong तो हम कैसे action ले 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 तो वही चीज है इस प्रिकार के जिस प्रिकार से यह लांचल लगा रही है उनके साथ साथ जो उनके कई गदावर ने ता है उनके उपर या फिर कुछ उद्धमी है उनके उपर यह कहां तक सही है आप लोग भी मशुश करिएगा सूचिएगा उसके बाद है दोस्तों यह अंतिम परिच्छा नहीं यह बिशेस कर मैं कहना चाहता हूँ जो दसमी और बरहमी की बच्चे है उनके लिए या फिर और भी बच्चों के लिए है पर जो पेसली मैं बात करा उ लोगों के लिए यह वीडियो है क्योंकि उन्हीं से संब्धित यह लिखा कि हाई स्कुलों इंटरमीडियर परिच्छा में सत पत्सत परिच्छार्थी उत्तिर नहीं होगी जिहां दोस्तों जिन बच्चों ने जिन बालक या बालिकाओं ने दसमी बर हमें का एक्जाम दि अगर आप शफल भी होते हैं तो ठीक है असबल भी होते हैं तो आप भी स्पेशल हैं आप फिर से कोशिस करिएगा कि यह क्या यह नहीं है कि आपके जिवन का पहला ही एक्जाम है आप फिर से मेहनत करिएगा अच्छे नंबर लाइएगा बार-बार मेहनत करिएगा पर किसी भी गतिविधी को अपने अंदर संचालित मत्थ होने दीजिएगा जिसके दौर आपके अंदर एक निराशा हो क्योंकि याद रखेगा आपके पीछे पूरा परिवार है आपके पीछे आपके माँ बाप हैं भाई बहन हैं अगर फेल भी हो जाते हैं तो उसे भी आप इ नज्वाय करें लोगों का कहना है कहने दीजिए सही बैक्ति को लोग कहते हैं अगर मूदी को लोग जो पूरी देश को चला रहा है उसके उपर इस पिकार के बैक्ति के लांचन लगाए जा रहे हैं तो आप तो फेल बस हुए हैं पर आप शाबित करिए गागली बार की हा और आप अपने जीवन के बारे में सोचीगा जीवन अनमोल हैं किसी के बहकावे में आज जीवन की एक दू एक्जाम के अस्फल हो जाने में आप ऐसा कदम मत उठाएगा हो सकता है कि इसके बाद आपके पास कुछ बेहतर चुना हो साथ आप दश्मी फेल हो गए हो क्या प झाल